14 गस 2022 को हमने इंडिया के सबसे बड़े स्टॉक मार्केट इंवेस्टर राके जुझन वाले को खो दिया लेकिन इस दुनिया को अलवीदा कहने से पहले उनोंने एक ऐसी इंडस्ट्री के अंदर पैसा लगाया करी जिसमें बड़े से बड़े इंवेस्टर भी इंवेस्ट करने से कत राते हैं एविएशन इंडस्ट्री में बहुत बड़े दिगजों के पैसे को दुबाया है लेकिन राके जुनजनवाला की बात अलग थी वो हर उस फील्ड के अंदर इंवेस्ट करते थे जिर्में उन्हें पोटेंशल दिखाई दिखाई देता था ना जाने कितने ही स्टार्ट अप्ट और कितने ही कंपनियों को उन्हें इंवेस्टमेंट करी थी अकासा एयर भी उन तो आज की इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं मेरा नाम है नमन और को फोर्मडर ऑफ एक्क्याउन तो फ्यूचर में जाने से पहले पास्ट में चलते हैं इंडियन एविएशन इंडिस्ट्री की शुरुवात 1932 में जियाडी टाटा ने अपने टाटा एरलाइन को लांच करते टाइम करी थी स्टार्टिंग में तो एक पैरिट एरलाइन थी बट आगे चारकर ये कमिश्यर पैसेजर एरलाइन बन गई थी 1947 के अंदर टाटा एरलाइन का नाम बदलकर एर इंडिया रख दिया गया था एंड गवर्मेंट ने इसके अंदर 49% सेक अक्वाय कर लिये थे एंड आगे चलकर 1948 के अंदर एर इंडिया ने अपनी सबसे पहली इंटरनेशनल फ्लाइग मुं है कर दिया दो बड़ी एर लाइन के अंदर वो ति एर इंडिया एंड इंडिया इंडिया अच बहुद मुदा फोकस करती थी जाले इंडिया करती थी इंटरनेशनल रूट्स पर एंड एर इंडिया जानी जाती थी अपने सुपीरियर सर्विसिस अंड प्रॉफिटेबल बिसनेस इंडिया की तरफ अपने कादम बढ़ाने चालू कर दिये थे अगे चलकर दस सालों के अंदर ये इंडिया के अंदर रिवियलाइजड हो गई थी एर इंडिया एंड ज्यादा लॉस्पेस करना पड़ा था क्योंकि जो नए स्टाटप आए थे वह बहुत ज्यादा फोकस कर चीप प्राइस के अंदर जैसे की इंडिको एर गो श्पाइस जैट एंड एर इसकी वजए से जो कॉंपेटीशन तो बहुत ज्यादा हाई हो गया था एंडि जितने भी नए स्टाटप से वह एक्चुली के अंदर बहुत ज्यादा कम प्राइस के अंदर इन टिकेट को सेल कर रहे थे एंड इस इंडिस्ट्री में अगर आपको जीतना तो आपको सस्ते से सस्ते द्वामों के अंदर टिकेट को सेल करना पड़ेगा एंड इनी स्टाटपस ने आज इंडिया के अंदर 70% के मार्किट एक्वाय करके रखा हुआ है एंड इनी स्टाटपस के चलके आपके जंजनवाला ने इस कंपनी के अंदर 35.000.000 का इंवेसमेंट करके 40% स्टेक्स अक्वाय कर लिए थी लेकिन इस इंडिस्ट्री के अंदर 35.000.000 बहुत बड़ी रकम नहीं है और ना तो यह काफी है लेकिन राके जुन्जन वाला अपने साथ में काफी सारी और चीज़े भी लेके आने वाले थे जैसे कि उनका बहुत वैल्यूबल नेटवर्क दूसरा वो अकासा एयर को फाइनसिंग प्रोवाइड करवाने वाले थे करने के लिए तो आईए बात करते हैं कि क्या था बिजनस मोडल को गश्राइड का यह क्या करने वाली कि दूसरे जो ब्रैंड उनके लोगों को अपने यहां पर प्लेंड की सील्स के लगाना या फिर उनके ब्रैंड को जाद़ करना जिसकी वज़े से उनकी एक advertisement भी हो जाएगी प्रस अकासा एयर को इस चीज का पैसा भी मिल जाएगा इसमें होता क्या है कि जो seller होता है वो अपने प्रोड़क्ट को एक बायर को बेच देता है और बाद में उस बायर से उस प्रोड़क्ट को ले रेता है अब इससे दो चीज़े होती है पहला एक कमपनी को seller को instant funds मिल जाते हैं क्योंकि उनको पैसा तो चाहिए है दूसरा होता क्या है कि वो सस्ते दामों पे उस बायर से लीज पर उस प्रोड़क्ट को ले के इस्तमाल कर सकती है अब Akasa Air ने भी same strategy को यूज करके Griffin Global Asset Management के साथ दील करी है अपने पांच टॉटल बॉइंग 737 Max Airplanes को यूज करके अब थर्ड strategy है discounted price of airplanes अब कहने को तो जो बॉइंग का 737 plane है वो बहुत ज़ाद एफिशेंट है बट कुछ साल पहले इंडोनेशन ने इसके उपर बैन लगा दिया था क्योंकि पास्ट में इस plane के model के साथ में 2 accident अलरी हो चुके है और 100 से ज़ादा लोग इसके अंदर अपनी जान गवा चुके है लेकिन बाद में इडोनेशन ने इसके उपर से बैन हटा दिया है लेकिन काफी सारी जो airline industry आज भी इस Boeing के इस model को नहीं खरीती है क्योंकि एक trust issue बन जाता है लेकिन अब Boeing को तो profits कमा नहीं है इस planes को बेच के तो Akasa Airlines ने Boeing के साथ में एक deal final करी है जिसके आंदर इन planes को ये बहुत जादा सस्ते में करी देंगे तो Akasa को एक फाइजा ये भी हो गया है कि उनका काफी सारा पैसा जो है वो औरड़ी बच चुका है लेकिन Akasa Air को काफी सारे challenges भी face करने पड़ेंगे क्योंकि देखिए एवियेशन इडिस्ट्री वैसे ही खुद challenges से भरी पड़ी है अपने आप में एक challenge होने के बावजूद भी जो companies में कूटती है उसकी हिम्मत देने की बात है लेकिन Akasa Air को भी बहुत जादा भी challenges का face करना पड़ेगा पहला challenge है Indigo Indigo उसका direct competition है क्योंकि Indigo बहुत जादा सस्ती tickets भी provide करता है और Indigo जो आज भी है वो Indian के लोगों का first preference है तो उस चीज को tackle करने के लिए Akasa Air को एक ऐसी strategy create करनी पड़ेगी जिसकी वज़े से वो इस competition के अंदर टिक सके दूसरा challenge है कि Metro airports के अंदर एक attractive time slots को book करना है इसमें बहुत जादा पैसा भी लगता है थर्ड है office यानि की operational cost जैसे की maintenance क्योंकि अगर बात करा जाए maintenance की तो planes की maintenance को regular करना पड़ता है हर दो से तीन मैने के इंदर इनकी regular checking करनी पड़ती है यहां तक कि जब इनका nut का सा जा जा रहा है वो भी बहुत जादा certified लोगों से ही होता है जिसकी वज़े से जो maintenance की cost है वो बहुत जादा आसमान चुने लग जाती है और साथ के साथ में उसके fuel का खर्चा प्लस airports को use करने का खर्चा क्योंकि operation cost जो जादा होता है जो fare ticket से वो बहुत कम होते है तो इस वज़े से काफी बर क्या होता है कि balance नहीं बन पाता है and imbalance create हो जाता है जिसकी वज़े से maximum airlines का दिवालिया निकल जाता है अब four challenge है rising competition rising competition भी एक बहुत बड़ा factor role play करने वाला है इस challenging के अंदर क्योंकि बहुत सारी जो पुरानी companies थी जैसे की jet airways, air India अब अपनी कबरों से निकलना चालू हो गई है and उनको भी इस field के अंदर उतर के पैसे तो कमा नहीं है तो वो भी बहुत जादा regulational prices लेके आएंगी और उसके लिए वो बहुत जादा काफी मेहनत कर भी रही है तो आप यह फ्यूचरी बताने वाला है कि कितनी अकासा है और कितनी बुलंदियों के वो उडान भरती है तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आइए तो यहां पर इस playlist के पर जाकर click कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही आपने मेरा वीडियो देखा मुझे जानके बहुत खुश हुई Thank you